तो दोस्तों आज है 28 अप्रैल 2022 और आज मैं लेके आऊँ आपके लिए sel manufacturing company का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें राकेश जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरी है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आप भी इस कंपनी के शेयर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं और ये शेयर्स मार्केट में अवेलेबल हो गया, इस शेयर्स को आपको इस वक्त बाय करना चाहिए कि नहीं, क्या होनी चाहिए इस कंपनी को लेके आपकी रणनीति, अगर आप कंप्लीट जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। बिना स्किप किए हुए आप इस वीडियो को अन-, बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। इस वीडियो में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को, और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पर निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप Angel One जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट आपको एक नज़र दिखा देता हूँ। तो यह है इस कंपनी का दिसंबर 2021 का क्वार्टरली रिजल्ट, ठीक है। यहाँ पे आप रेवेन्यू पे देख सकते हैं, इस साल में कंपनी को रेवेन्यू पे प्रॉफिट हुआ है 45% से ज़्यादा। नेट इनकम दोस्तों देखा जाए तो 42% से ज़्यादा कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। अर्निंग पर शेयर में लगभग 100% के आसपास कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। नेट प्रॉफिट मार्जिन अगर देखा जाए तो 60% से ज़्यादा कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। ऑपरेटिंग इनकम दोस्तों 63% से ज़्यादा कंपनी इस साल में प्रॉफिट में था। ये दिसंबर का क्वार्टरली रिजल्ट है। मेरे पास मार्च का भी रिजल्ट है थोड़ा बहुत, जो मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ आगे, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं पहले, यहाँ पे आप कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे देख सकते हैं 123% का ठीक ठाक कंपनी प्रॉफिट में है इस साल में। तो चलिए पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जान लेते हैं, ठीक है। तो मैं लेके चलता हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्कैनर डॉट इन पे। आपको शॉर्टकट में बता देता हूँ, ये कंपनी जो है ये टेक्सटाइल पे काम करता है, ठीक है। और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में अभी किस तरह से बूम आने वाला है उसका आप अंदाज़ा लगा सकते हो। मार्केट में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को लेके बहुत अच्छे अच्छे न्यूज़ आ रहे हैं, ठीक है। इस कंपनी का मार्केट कैप आप यहाँ पे देख सकते हैं छः हज़ार पाँच सौ सैंतालीस करोड़ का है। करंट शेयर प्राइस देख सकते हैं यहाँ पे, करंट शेयर प्राइस एक्चुअली यहाँ पे थोड़ा सा गलत दिखा रहा है। एन एस ई और बी एस ई का थोड़ा सा डिफरेंट है। कुछ दिन पहले एन एस ई पे मतलब शेयर ट्रेडिंग ही नहीं हुआ था और बी एस ई में इसका प्राइस हाई हो चुका था, ठीक है। तो ये I think N S E national stock exchange का नंबर से यहाँ पे एक हज़ार छब्बीस रुपये का इस वक्त शेयर प्राइस है। अगर, अ, टोटल अगर शेयर मार्केट में देखा जाए तो इसका लगभग दो हज़ार रुपये के आसपास जा चुका था इसके शेयर प्राइस। लोएस्ट प्राइस देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा आपका फोर सेवेंटी एट, चार रुपया मतलब अस्सी पैसे के आसपास। प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर्स इस वक्त बहुत ही अच्छा है, ठीक है। प्राइस अर्निंग रेशियो के नंबर्स के मुताबिक इस वक्त इस कंपनी का वैल्यूएशन बहुत ही अच्छा है। बुक वैल्यू देख लेते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो बुक वैल्यू लगभग सौ रुपये के आसपास। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका return of capital employed negative में जा चुका है साढ़े तेरह परसेंट से ज़्यादा, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फेस वैल्यू देख सकते हैं, कंपनी का फेस वैल्यू इस वक्त दस रुपये का है। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको बाकी सारी चीज़ें दिखा देता हूँ यहाँ पे।
सबसे पहली बात आप देख सकते हो कंपनी का उधारी पे जो बिजनेस था उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट लाया है, अच्छी बात है। और कंपनी का जो मार्च का क्वार्टर एक्सपेक्ट करता है अच्छा आने वाला है, ठीक है। मार्च का क्वार्टर का कुछ कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूंगा यहाँ पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है बीते पाँच सालों के मुकाबले में प्रॉफिट ग्रोथ बहुत ही अच्छा है, पचपन परसेंट से ज़्यादा है। अगर आप देखेंगे इस वक्त stock is trading at ten point fifty five time six book value. Book value का हालांकि नंबर थोड़ा सा बढ़ चुका है, लेकिन इसका अगर सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो सेल्स ग्रोथ चालीस परसेंट से ज़्यादा अभी भी कंपनी का मतलब शॉर्टेज है, ठीक है। सेल्स ग्रोथ कम हुआ है इस कंपनी का। तो दोनों चीज़ों पे कंफ्यूज मत हो जाना दोस्तों। ये जो सेल्स सेल्स ग्रोथ है, ठीक है, उसी सेल्स में कंपनी का सेल्स कम हुआ है, उसी सेल्स में कंपनी को प्रॉफिट पचपन परसेंट से ज़्यादा है। तो दोनों चीज़ें आपका क्लियर हो गई। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अभी आप देखेंगे टोटल होल्डिंग प्लेज अगर देखेंगे इस कंपनी का तो छत्तीस परसेंट का होल्डिंग इस कंपनी में गिरवी रखा हुआ है। थोड़ा सा स्क्रॉल करके मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहली बात, आप यहाँ पे दिसंबर का क्वार्टर देख सकते हैं। दिसंबर का क्वार्टर में इस कंपनी का टोटल एक्सपेंस था एक सौ चौदह करोड़ का, सेल कितना हुआ एक सौ सत्रह करोड़ का। तो यहाँ पे दिसंबर के क्वार्टर में कंपनी प्रॉफिट में था, ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट में था कंपनी तीन करोड़ का, ठीक है। लेकिन प्रॉफिट बिफोर टैक्स अगर देखेंगे तो कंपनी अट्ठाईस करोड़ का माइनस पे चल रहा था। सेम आपको नेट प्रॉफिट में कंपनी को दिसंबर के क्वार्टर में लॉस हुआ है अट्ठाईस करोड़ का। सेम चीज़ एक बार ईयर ऑन ईयर देख लेते हैं। यहाँ पे रनिंग ईयर में आप देख सकते हो दो हज़ार बाईस का, यहाँ पे चार सौ चौंतीस करोड़ का कंपनी का एक्सपेंस हो चुका है और सेल कितना हुआ चार सौ छत्तीस करोड़ का। तो यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में अट्ठानवे करोड़ कंपनी लॉस पे चल रहा था। हालांकि इससे पहला साल दो हज़ार इक्कीस में कंपनी एक सौ बयालीस करोड़ का लॉस पे था, तो इस साल में थोड़ा सा लॉस कम हो चुका है, ठीक है, रिकवर कर रहे हैं लॉस को धीरे धीरे। यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह करोड़ का कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। नेट प्रॉफिट दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह करोड़ का हुआ है कंपनी को इस साल पे। तो थोड़ा सा और इसका और एक चीज़ें दिखा देता हूँ। लाइबिलिटीज़ आप देख सकते हैं एक हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ का है कंपनी का लाइबिलिटीज़, थोड़ा सा घटाया है आप देख सकते हो। इससे पहले साल में यहाँ पे एक हज़ार चार सौ बयानवे करोड़ का था। तो एसेट भी आपको सेम दिखेगा यहाँ पे। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको इसका चीज़ें बता देता हूँ कि आपको ये शेयर अवेलेबल क्यों हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्च के क्वार्टर का यहाँ पे जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है यहाँ पे अपडेट हो चुका है। तो मार्च के क्वार्टर में प्रोमोटर्स ने अपना होल्डिंग्स थोड़ा सा घटाया है और जो होल्डिंग्स घटाया है वो अभी मार्केट पे अवेलेबल हो गया रिटेल इन्वेस्टर के लिए, ठीक है। तो दोनों इस चीज़ पे बहुत गौर कीजिएगा और चीज़ों पे एकदम क्लियर रहिए, क्योंकि अगर प्रोमोटर्स ही अपना होल्डिंग्स घटा रहा है तो डेफिनेटली इसका शेयर प्राइस नीचे आना शुरू हो जाएगा, जो कि इसके शेयर्स के चार्ट पैटर्न में दिखना शुरू हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका, इससे पहले दिसंबर के क्वार्टर में one point zero four percent public का था, यहाँ पे मार्च में वन पॉइंट एटीन परसेंट हो चुका है होल्डिंग्स। तो जितना ही प्रोमोटर्स सेल करेगा उतना ही पब्लिक को ये शेयर्स मिलेगा और प्रोमोटर जितना ही सेल करेगा इसका शेयर प्राइस भी धीरे धीरे नीचे गिरता जाएगा। ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। और इस वक्त फंडामेंटली अगर देखा जाए तो इस वक्त इस कंपनी पे आपको बिल्कुल भी निवेश नहीं करना चाहिए। जब तक ये कंपनी, अगर आप ये सोच के बाय करेंगे कि इसका शेयर प्राइस जितना तेज़ी से ऊपर जा रहा था लगातार ही ऊपर जाता रहेगा, तो आप गलत सोच रहे हैं, ठीक है। क्योंकि जब पूरी तरह से इस कंपनी का शेयर एक एकदम लेवल पे आ जाएगा, पूरा जितना प्रोमोटर्स को बेचना रहेगा बेच देगा, एफ I else और D I L D I else को जितना उठाना वो उठा लेगा, उसके बाद दो दोस्तों जो बचेगा, जो पब्लिक बाय करेगा, उसके बाद शेयर का जो चार्ट पैटर्न चलेगा उसी हिसाब से आपको इसका शेयर को बाय करना चाहिए। तो इस वक्त मैं आपको इस कंपनी का शेयर्स बिल्कुल भी लेने का सलाह नहीं करूंगा, क्योंकि इस वक्त इस कंपनी का शेयर्स लेना बहुत बड़ा रिस्क है, ठीक है। तो ध्यान रखिए इस चीज़ को। और अभी हम चलेंगे इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। तो हम आ चुके हैं कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं आज के दिन भी ये शेयर आपको पाँच परसेंट का लोअर सर्किट दिया। अगर आप वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको लगातार दो दिन से लोअर सर्किट देना शुरू हो चुका है ये शेयर। अगर आप मैक्स टू मैक्स देखें दोस्तों तो ये कई दिनों से मतलब लगातार अपर सर्किट ही चल रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्स फाइव ईयर या वन ईयर का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो बहुत ही तेज़ी से ऊपर गया था, जो कि अभी नीचे आना शुरू हो चुका है। और इसका सबसे बड़ा रीज़न है कि प्रोमोटर्स ने अपना होल्डिंग्स घटाया है और वो जो होल्डिंग्स है वो पब्लिक को मिलना शुरू हो चुका है, ठीक है। तो मतलब एक रुपये का एक एप्पल अभी पंद्रह दो हज़ार रुपये का प्राइस में पब्लिक को बेचा जा रहा है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है, ये प्रोमोटर्स का गेम है। इस वक्त आप इस कंपनी का शेयर्स को बिल्कुल भी बाय मत करना, हालांकि इस वक्त इस कंपनी में शेयर्स अवेलेबल हो चुका है। तो जब तक पूरी तरह से हर चीज़ क्लियर नहीं हो जाता है दोस्तों कंपनी का, तब तक आप इस कंपनी का शेयर्स को बिल्कुल भी बाय मत कीजिए, क्योंकि इस वक्त दोस्तों एक महंगे वैल्यूएशन में है इस शेयर। इस शेयर पे आपको निवेश करना बहुत बड़ा रिस्क होगा इस वक्त, ठीक है। जो मैं अपनी POINT OF VIEW से आपको बता रहा हूँ, जो मुझे मतलब लग रहा है इस वक्त कि क्या चल रहा है इस कंपनी को लेके, मैं आपको अपना POINT OF VIEW रख रहा हूँ, ठीक है। ये कोई बाय और सेल का बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं है, मैं अपनी एक्सपीरियंस आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ, बस इतना ही है। अगर आप मैक्स टू मैक्स लगातार इसका चार्ट पैटर्न देखेंगे तो लगातार अपर सर्किट गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच रुपये था अक्टूबर 2021 में, तो पाँच रुपये का शेयर को यहाँ पे दो हज़ार रुपये बना के पब्लिक को बेचा जा रहा है। तो यहाँ पे आपके साथ में स्कैम भी हो कि कंपनी गलत नहीं है, लेकिन आपका अगर निवेश करने का समय गलत हो तो दोस्तों आपको अच्छा कंपनी भी नुकसान दे सकता है। दोस्तों टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को लेके अभी बहुत ही अच्छे अच्छे न्यूज़ आ रहे हैं, तो अगर आप अच्छे टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ पे निवेश करते हैं इस वक्त तो आपको ज़्यादा मुनाफा दे सकता है। इस कंपनी पे निवेश करना मैं आपको फिर से बताता हूँ, इस वक्त बहुत ज़्यादा रिस्क है। अगर आप ये सोच के इसका शेयर्स बाय कर रहे हैं कि ये लगातार ही अपर सर्किट जाता रहेगा, अभी हमको मिलने का शेयर्स अवेलेबल हो गया, मौका मिल चुका है तो हम इसको ले लेते हैं दो चार शेयर, तो दोस्तों आपको एंड ऑफ द डे नुकसान ही हो, होने का पूरा संभावना है, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।